नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अमित और आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको सिखाऊंगा कि आप फोटोशॉप 7.0 के अंदर किस तरीके से पासपोर्ट साइस फोटो बना सकते हैं इस वीडियो को लाश्ट तिक जो देखिएगा तो चलिए स्टार्ट करते हम लोग इस वीडियो को जैसे कि आप सब यहां देख पारे होंगे मैंने यहां पर एक फोटो लिया है इस तरीके से तो अगर आपको अपना पासपोर साइस फोटो बनाना है तो आप अपने फोन से कुछ इसी तरीके से खड़े होके यही पोस देख रिके आप अपना फोटो खीच लीजेगा और इसको फिर इंपोर्ट कर लीजेगा अपने कंप्यूटर में और यहां पर उपन कर लीजेगा ठीक है इसके बाद आपको क्या करना है सबसे पहला काम आपको इसे क्रॉप करना है पासवर्ट साइस फोटो के साइज में ठीक है कैसे क्रॉप करेंगे जरा वो देखिए यहां पर आपको password size photo का width height डालना होगा अब क्या होता है width height password size photo का तो इसका width होता है 3.5 cm तो आपको यहाँ पर cm इस तरीक से लिखना पड़ेगा ठीक है यहाँ पर height डालिए 4.5 cm cm ठीक है और यहाँ पर resolution आपको रखना है 300 का 300 resolution हम क्यों रखने है ताकि जो आपकी photo की quality निकल के आए बन के आए वो काफी अच्छी crystal clear आपको दिखाई देने पाए तो हमने यहाँ पर resolution एंटर कर लिए और यहाँ पर आप जो centimeter यहाँ पर हमने लिखा है न वो तभी लिखा हुआ आएगा जब आप यहाँ पर pixel slash centimeter cm को select करेंगे तो पहले इसको select कर लिए न तब जाकर कि आप width height यहाँ पर resolution आप enter करना ठीक है तिन इसके बाद हमें इसे crop करना है simple ऐसे select करेंगे तो यहाँ पर crop वाला यह shape आ रहा है न यह एकदम इसी size में आ रहा है तो इस तरीक से आप adjust कर दीजेगा और यहाँ पर check का बटन देख रहे है या फिर enter का बटन है keyboard में enter प्रेस कर दीजेगा ठीक है तो यह फोटो कुछ इस तरीक से आपकी crop हो जाएगी ठीक है तो यहाँ पर यह फोटो तो आपका एक तरीक से बन गया है एक password size फोटो आपका यहाँ पर बन गया है बस अगर आपको यहाँ पर background वगैर चेंज करना चाहते हैं तो मैंने आपको background चेंज करना सिखा रखा है अगर नहीं जाते तो भी मैं इस video में आपको बताने वाला हूं background किस तरीक से आप change कर सकते हैं तो background change करने के लिए सबसे पहले आपको इस background को select करना पड़ेगा और delete करना होगा then उसके बाद हम एक new layer लेंगे और उसके अंदर जो color चाहते हैं background में देना वो color दे देंगे okay अगर आता है तो आप एक बार करके खुद try करियेगा वाकि मैं यहाँ पर कर बारख करने के लिए और मैं यहाँ पर selection करने वाला हूं pen tool से किजिकि pen tool करने के लिए सेथे लिए पह refusing किस तरीक से pen tool से selection करना होता है अगर नहीं पता तो ध्यान से देख लिए पहले आपको pen tool ले ले लेना है picture को zoom कर लेना है picture zoom करने का shortcut की आपको पता होगा control के साथ plus button दबाएंगे तो picture zoom हो जाएगी और control साथ minus button दबाएंगे तो आपकी जो picture होगी वो zoom out हो जाएगी ठीक है कुछ इस तरीके से ठीक है और अगर मैं इस picture को move करना है जिससे अगर मैं इसे अभी move करना हो तो देखिए pen tool ऐसे चल जाएगा ठीक है तो इसको move करने के लिए आपको space का जो button होता है आपकी keyboard में उसको दबा के रखना है तो इस तरीक से hand का चितर बना हुआ आएगा तो जब तक आप अपने keyboard के space button को दबा के रखेंगे तब तक यह hand आएगा और तभी तक आप इसे इस तरीक से move कर सकते हैं ठीक है अब यहां पर कर दो एक रहता है pen tool से हम shape भी बना सकते हैं और selection भी कर सकते हैं तो चलिए selection करने स्टार्ट करते हैं simple कैसे करेंगे एक click करेंगे यहां पर dot आ गया फिर आगे click करेंगे थोड़ा सा मैं इसके mouse का button दबाय वे थोड़ा सा आगे करूंगा curve करने के लिए ठीक है अगर कोई गलती हो तो आप इस तरीक साही कर सकते हैं अब यह नीची के दर्फ कर रहा है तो मैं alt के साथ इस पे click करूंगा तो यहड़ जाएगा यह एकदम straight इस तरीक से आता जाएगा ठीक है तो आपको भी इसी तरीके से selection है इसकी कर लिए नहीं है तो मैं फटा-फट से और यह पूरा मैंने यहां तक select कर लिया अब मेरे को इसका background actually remove करना है ठीक है तो मैं पूरा background select करूँगा ना कि इसको हाँ इसको मैं कर सकता हूँ इसको भी असान है select करना background को भी असान है अगर देखो मैं यहां से इस तरीक से लेके जाओंगा और ऊपर यहां पर लेके accordingly इसको inverse करे करे selection को change कर सकते हैं जैसे कि मैं आपको करके भी दिखा देता हूँ यसा ही कि मैं यहां पर नीचे by the way इस तरीक से मैंने select करया और यहां पर किया और यहां पर मैंने इसकी selection close कर दी ठीक है तो यहां पर अभी क्या हुआ है जो यह इनसान है यहां पर पूरी तरी किसे select हो गया है ठीक है राइट क्लिक करके make selection पर click करोगे तब complete selection होगी ठीक है और यहाँ पर feather जो radius है वो to रखेगा आपको पता ही है radius के क्या use होता है edges को soft करने के लिए यहाँ पर हम radius का use करते हैं ठीक है simple okay के button पर click करोंगा तो दिखे यह photo आपकी select हो गई लेकिन मुझे क्या select करना था background तो simple है आप यहाँ पर इसे inverse कर दो select option में जाओ और inverse shift control eyes की shortcut की है इसे क्या होगा आपकी नए जो selection की है वो यहाँ पर inverse हो जाएगी ठीक है तो यहाँ पर दीखे background select हो गया इसकी जगह पे ठीक है अब आपको क्या करना है simple जो आपने यहाँ पर select कर देंगे हम लोग तो delete कर मैं बटन दबाता हूं यहाँ पर क्या होगा यह फोटो का जितना selection किया गया पार्ट है यह delete हो जाएगा तो देखे मैं delete बटन दबाया तो यहाँ पर यह पर delete तो हो गया लेकिन background में black color आ गया अब ऐसा क्यों हुआ क्यों हुआ क्यों कि देखिए यहाँ पर background color है वो black हो रखा है ठीक है अगर आप इसे change वगरा करना चाहत हैं तो कर सकते हैं फिलाल मैं आपको एक अलग तरीका बता रहा हूं यहाँ पर यहाँ चाहर देखिए जो आपकी layer है यहाँ पर किसमें पहले से है background में है तो आप इसको background से layer में पहले convert कर लो तब जाके transparent delete होगा ठीक है तो मैं इस पर double click करता हूँ और okay करता हूँ तो यहाँ पर कोई भी color नहीं आएगा ठीक है और जो selection रोखे इसको Ctrl D के साथ मैं D select कर लेता हूँ तो देखो हमारे पास क्या मिल गया एक proper यहाँ पर हमें transparent background मिल गया है अब हम इसके background में कोई सभी color डाल सकते हैं simple है कैसे डालेंगे कोई सभी color मैं आपको बताता हूँ यहाँ यहाँ पर आईए adjustment layer पर और यहाँ पर solid color इसको select कर लीजे ठीक है और फिर ok का button ऐसी दबा दीजे ठीक है यह एक layer आ गई हमारे पास इस layer को उठा के इसके नीचे रखिए तो अब देखिए background में white color यहाँ पर आ गया है अब आपको जो color रखना है इस पर double click करके color change कर लीजे जैसे कि में got red रखना है तो देकिए इस तरही कि से घड़ कलर यहाँ पर हाजा हो थोड़ा dark में रख देता हूं कुछ इस तरीके से तो आगर में red में आप रखना साग les me में कर लीजिए अगर blue में करना चाहते हैं तो इस तरह से blue में कर लीजिए ठीक है फिलाल मैं यहां पर red ही color जो है red color ही उसको रख देता हूं तो इस तरह के color रख लेता हूं ताकि दिखने में भी थोड़ा अच्छा दिखाई दें ठीक है okay कर देता हूं यहां से तो देखिए यह बन के त्यार हो गए यह एक password size आपकी photo ठीक है अब आपको बहुत सारी बनानी है तो वो कैसे बनाएंगे वो जर देखिए तब से पहल तो इन दोनों को आप एक बना लीजेगा ठीक है मतलब इन दोनों को merge कर लीजेगा या फिर इस ऐसे link कर लीजेगा ठीक है फिलाल मै क्या करता हूँ इसे ctrl कि से e-button दबाके merge कर देता हूँ दोनों को एक बना देता हूँ टीक है इसके बाद आपको क्या करना है ज्रों देखिए इसको चोटा कर लेना अलग और यहाँ फाइल में जाके क्या करना है आपको new लेना है ठीक है और यहाँ पर preset size में जाना है और A4 size की photo पे तो इसी विएसे हम यहां पर A4 size ले रहे हैं ठीक है और यहां mode आप CMY के लिजेगा क्योंकि हमें printing करनी है ना कि digitally किसी को दिखाना है CMY के लेना है A4 size लेना है और OK करना है तो यह हमारे पर A4 size का page आ गया अब यह photo है इसको उठाईए और इसमें drag and drop कर दिजे अब आप simple क्या कर लिजे इसको control के साथ T button दबाके इसे आप थोड़ा से चोटा कर लिजे shift के साथ अब देखिए अगर मैं इसे थोड़ा जूम कर लेता हूं और अगर मैं इसमें थोड़ा सा border बगर देना चाहता हूं दे सकता हूं आपको पता होगा stroke तो यहां यहां आता हूं stroke पर क्लिक करता हूं और यहां पर black color का जो stroke है वो दे देता हूं और यहां पर outside नहीं दूंग इंसाइड ही दे देता हूं stroke थोड़ा सा आपको दिख रहा होगा यह फिर मैं आपको एक बात और भी बता देता हूं कि यह stroke जो हमने इसमें अभी दे रहे हैं वो हम इसमें भी direct दे सकते हैं तो मैं इसमें से इसमें लेकर आऊंगा तो stroke हमें बना बना ही मिल जाएगा ठीक ठीक दिखता है इतना okay कर देता हूं ठीक है तो इसमें stroke भी आ गया इस वाली photo को मैं delete कर देता हूं फिलहाल इससे मैंने delete कर दिया ठीक है इसको अब मैं उठा के इसमें डाल दूँगा तो यहां पर यह मेरे को मिल जाएगा ठीक है stroke इसमें लगा लगा लगाया मिल जाएग अब आप इसको छोटा कर लिजिए और इस page के अंदर arrange करेंगे आपको सही से रखना है तो बस मैंने इसे थोड़ा सा छोटा कर दिया कुछ इतना ठीक है वैसे फिलाल थोड़ा सा बढ़ा रखते है ओके दैन उसके बाद आप यहां पर इसे ऐसे set कर लिजिए ठीक है और फ अगर आप इस पर click करके drag करते हैं इधर तो एक इसका duplicate बनके आ जायेगा ठीक है तो देखे मैंने alt के साथ इस पर इसे इधर लेके आ गया तो देखो यह duplicate आ गया लेकिन तो यह उपर नीचे भी हो सकता है ठीक है मैंने इक और इस तरीक से निकाल लिजिए यहां फिर एक औ पांच यह कुछ इस तरीके से ठीक है तो यहां पर हमने पांच फोटो इस तरीक से बना ली अब आपको एक काम करना है जो आपने यहां पर पांच फोटो बनाई है ना यह इसकी दिखो अलग-लग layer यहां पर आ गई है ठीक है आप क्या करो इन पांचो फोटो को merge कर लो कैस यह मैंने यहां पर किया, फिर यह मैंने इस तरीके से यहां पर किया, फिर एक और किया और यहां पर एक और कर दिया, ठीक है, तो कितनी बन गई फोटो, फाइफ इदर रहे हैं, और सिक्स यहां पर है, मतलब ठाटी फोटो यहां पर बन गई, ठीक है, और इसको भी मैं क्या क कर सकते हैं आप इसे file option में चाहिए save as option पे चूज़ करिए ठीक है desktop production में चूज़ कर लेता हूँ फिलाल और यहां पे पासवर पिक इस नाम से डाल देता हूँ और इसे jpeg format पे save करता हूँ ठीक है save पे click किया और यहां जो quality है वो एक दम large ही रखिएगा और ok के button पे click कर दीजे बस आपकी password size photo यहां पे तयार है मैं इसे open करता हूँ और दिखाता हूँ आपको तो देखिए यहां पे इसकी quality भी एकदम reduce नहीं हुई है एकदम perfect यहां पर आपकी जो password size photo है वो बनके तयार हो गई है ठीक है अब मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि अगर आप इस password size photo को और असान तरीके से करना चाहते हैं तो वह भी आप कर सकते हैं जैसे कि अभी आपको यहां पर क्या करना पड़ा मतलब a4 size page लेना पड़ा फिर उसमें आपने इस photo का डाला फिर एक एक करिके आपने इसको duplicate करें कि यहां पर इस pattern में यहां पर रखा ठीक है लेकिन इस काम को और असान तरीके से आप कर सकते हैं एक website के मार्दियम से जिस website का नाम है passport size pic.com जैसे कि मैं passport size pic.com इसको अगर मैं open करता हूं तो देखिए कुछ इस तरीके से आपको यहां पर दिखाई देगा यहां पर कुछ नहीं करना होगा आपको photo upload करनी है कुछ इस तरीके की तो मैं क्या करता हूं upload कर लेता हूं लेकिन upload करने से पहले मेरे को ऐसी photo चाहिए भी तो होगी तो मै pic to के नाम से या फिर pics के नाम से इसे save कर लेता हूं मैं okay तो यह photo मेरे पास आ गई अब एक ही photo से मैं इस तरीके की photo का PDF बना सकता हूं देखिए कैसे होगा upload के button पे click करना है और उसके बाद मैं उस photo को उठा लेता हूं यही photo open पे click करता हूं देखिए यहां पे upload हो गई अब अब small में क्या है मैं आपको बताता हूं देखिए जैसे कि अभी यहां पे इस a4 size के page में जो एक line में यहां पे photo आई है कितनी आई है 5 ठीक है अगर आप उसमें small रखेंगे तो यहां पे एक line में आपका 7 photo आएगा अगर small रखते हो यहां पे तो ठीक है अगर medium रखोगे त तो आपका ऐसा ही आएगा यहां पे 6 photo आएगा ठीक है और अगर large रखते हो तो इस तरीक से 5 photo इस तरीक से एक line में आएगा ठीक है यहां पे तो हम फिलाल medium select कर लेते हैं medium ही चलता है हर जगा अब number of photos आप आपको कितनी photos चाहिए यहां पे जैसे कि मैं यहां पर 40 photos ढाल दू तो 40 photos मेरे को बना करें photo का मतलब इस तरीक से 12345 इस तरीक से ठीक है तो उमीद करता हूं समझ भारे हो गया ठीक है बस अब कुछ नहीं करता make photo पे click करिए और यहां पे photo है वो बनके तयार हो गई लीजिए देखिए और यहां पे medium रखा था हमने तो देखिए medium में यहां पे save कर सकते हो यहां से download का button देख रहे हैं इस पे click कीजिए और जहां download करना चाहते हैं आप वहां download कर लिजिए मैं desktop पे करना चाहता हूं save कर लेता हूँ यहां से open करके आपको दिखाता हूँ वैसे ही open हो रहा है यहां पर यहां पर एक मिट में desktop से open करता हूँ यह रहा password size pick और यह देखिए full HD quality में आपको यहां पर मिल रहा है ठीक है तो अब आपके उपर depend करता है आप किस से बनाना चाहते हैं ठीक है तो आप चाहें तो बना सकते हैं अपने Photoshop से भी और इस website से भी बाकी इस website का link मैं आपको description में दे दूँगा आप वहाँ पर जा करके इस website पर आ सकते हैं ठीक है तो अमीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा कि आप किस तरीक से अपनी password size photo बना सकते हैं ओके तो आज की इस video में सिर्फ इतना ही तो मिलते हैं नेक्स वीवें तो थैंक्स वर वाचिंग वर वीडियो आव नाइस दे